हिलसा अनुमंडलीय अस्पताल की गुणवत्ता को रखने के लिए पटना की आई टीम ने बुधवार को किया निरीक्षण। हम आपको बता दें कि बुधवार को हिलसा अनुमंडलीय अस्पताल में पटना की आई टीम डॉक्टर भावना के साथ निरीक्षण करने का काम किया। इस दौरान बिहार सरकार के सरकारी अस्पतालों की गुणवत्ता पर रखने के लिए कायाकल्प के तहत जिला अस्पतालों, अनुमंडलीय अस्पताल एवं सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के मानकों का सौ अंकों का आधार पर चेकलिस्ट तैयार किया गया है। उसी को लेकर यह निरीक्षण किया गया है, जिसमें साफ सफाई के लिए सौ अंक है। साफ सफाई में अच्छी सामग्री उपकरणों का प्रयोग, साफ सफाई में मॉनिटरिंग सुविधा की जांच संबंधित कई बिंदु हैं जिसका निरीक्षण किया गया है। निरीक्षण के दौरान हिलसा अनुमंडलीय अस्पताल कैंपस में बेहतर साफ सफाई देखकर खुश हुए, लेकिन हिलसा अनुमंडलीय अस्पताल के ईद गिर्द दवाइयों का शीशी एवं नीडल व अन्य सामग्री फेंका हुआ था, जिसको लेकर अस्पताल के कर्मियों को कहा कि इस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। सफाई कर्मियों को बुलाकर उन्होंने किस तरह आप साफ सफाई करते हैं और आपके ड्यूटी के दौरान कितनी बार साफ सफाई करते हैं इसके बारे में भी जानकारी लिया। साथ में कैसे आप साफ सफाई करना इसके बारे में विस्तृत रूप से बताने का काम किए हैं। हालांकि इस दौरान प्रसव कक्ष में जाकर उन्होंने कहीं कोई पैसा तो ज़्यादा नहीं ले रहा इसके बारे में भी जानकारी लिया। अस्पताल के लेबर रूम और प्रसूति विभाग के ओटी के मानकों की जांच की गई। प्रसव कक्ष में बिछावन, साफ सफाई एवं मरीज के रहने के लिए मच्छरदानी पर भी चर्चा किया गया। इस दौरान मरीजों ने कहा कि मच्छरदानी हम लोग को हिलसा अनुमंडलीय अस्पताल के माध्यम से फिलहाल नहीं दिया जाता है, जिसके कारण रात्रि में मच्छर भी काटते हैं। फिलहाल इस पर कहा कि ये यहाँ कम से कम 20-25 मच्छरदानी मंगाए और मरीजों को रात्रि में जो ठहराव कर रहता है उन्हें यह सुविधा मिलनी ही चाहिए। इसके अलावा हिलसा अनुमंडलीय अस्पताल के विभिन्न विभागों में जाकर जो डायरी था, डायरी को देखने का काम किया कि इसमें किस तरह के कार्य हो रहा। हालांकि इस मौके पर हिलसा अनुमंडलीय अस्पताल के उपाधीक्षक राजकिशोर राजू, हेल्थ प्रबंधक अनुराग कुमार सिंह के अलावा कई कर्मीगण भी मौजूद थे।